अगर करंट को देखा जाए बेटा तो करंट दो तरह का हो सकता है। करंट जिसको हम लोग कहते हैं rate of flow of charge, तो I is equal to delta Q by T और I is equal to dQ by dt। बोलो, लिख सकते हैं ऐसा? Delta Q by delta T क्या चीज है? Delta Q by delta T क्या चीज है? It is total charge flowing per unit time. तो ये एवरेज करंट है। ये क्या चीज है? It is average value of current. जबकि dQ by dt क्या है? Instantaneous current. Instantaneous current, ये करंट की वैल्यू है at a particular instant of time. जैसे इस पर बेस्ड एक क्वेश्चन हम देखें, अभी कुछ इसी तरीके का क्वेश्चन आ गया था जेईई मेंस के एग्जाम में। कभी कभी जेईई मेंस भी आसान क्वेश्चन पूछ देता है। ऐसा ही एक क्वेश्चन था। ये क्वेश्चन आपसे देखो क्या कहा गया इसमें, कह रहे हैं current flowing in a conductor is I is equal to 3 plus 2t। आपसे कह रहे हैं how many coulomb of charge passes the cross section of the wire in time t is equal to 0 and t is equal to 4 second। कह रहे हैं t is equal to 0 से t is equal to 4 के बीच में कितना चार्ज यहां से फ्लो हुआ। तो यहां पर बेटा ऑब्जर्व करने वाली चीज यह है कि ये जो करंट है क्या वो टाइम के साथ लगातार चेंज हो रहा है? तो करंट कांस्टेंट है या वेरिएबल? वेरिएबल है। तो जब भी वेरिएबल होता है वहां पे तुरंत आप लोग को क्या याद आना चाहिए? डिफरेंशिएशन। और जो बच्चे स्टार्टिंग से थे याद करो, मैंने जब आपको डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन बताया होगा तो वहां पर मैंने आपसे कहा था किस जगह पर आप डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन की बात करेंगे। तीन आपको मैंने पॉइंट्स बताए थे, तीन में से एक पॉइंट यही था, अगर क्वांटिटीज वेरिएबल हैं तो हमें डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन के बारे में सोचना चाहिए। वहां पर फिर ये डायरेक्ट वाला फार्मूला अप्लाई नहीं होता। अब अगर करंट की वैल्यू हमें पता है और हम ये भी जानते हैं current is equal to dQ by dt, तो चेक करो हम ऐसा लिख सकते हैं dQ by dt is equal to 3 plus 2t। तो dQ को हम लोग लिख सकते हैं 3 प्लस 2t times dt। इसी को उठाकर आप इंटीग्रेट कर दो। dQ जो है वो तो चार्ज है, तो चार्ज 0 से लेकर Q तक होगा, लेकिन टाइम कितना बोला गया? 0 से 4, तो time will be integrated from 0 to 4। तो dQ का इंटीग्रेशन हुआ Q, इसमें लोअर लिमिट है 0 और अपर लिमिट है Q, जबकि यहां पर 3 कांस्टेंट है, बाहर निकालो, अंदर सिर्फ क्या बचेगा?
dt, तो उसका हो गया 0 से 4 प्लस 2 बाहर निकालो, अंदर बचा t dt। Check करो भाई, तो इसमें q minus 0 3 times dt का इंटीग्रेशन बेटा क्या होगा, t 0 से 4, और t dt का क्या होगा, t square by 2 from 0 to 4। तो q is equal to 3 times 4 minus 0 plus 2 और ये 2 कैंसिल, अंदर सिर्फ t square है तो 4 का स्क्वायर क्या बनेगा, 16 माइनस 0। तो बेटा चार्ज की वैल्यू कितनी आई, 12 प्लस 16, तो टोटल चार्ज कितना फ्लो हो गया, 28 कूलम। इस तरह का डायरेक्ट देखो इंटीग्रेशन पर बेस्ड क्वेश्चन भी कई बार पूछ दिया जाता है। ये जेईई मेन में आया हुआ है 2020 या 19 में, आप चेक कर सकते हैं इंटरनेट पे आपको ऐसा क्वेश्चन मिल जाएगा। ठीक है, सेम यही फार्मूला सिर्फ यूज होना था और इसमें कुछ नहीं था। क्लियर है? करंट के और टाइप्स की अगर हम लोग बात करें तो दो बेसिक टाइप ऑफ करंट आप लोगों ने पढ़ा होगा, डायरेक्ट करंट और इनडायरेक्ट करंट। डायरेक्ट करंट को डीसी भी बोलते हैं, जो कि किसी भी सेल या बैटरी से हम लोग को मिलता है, जो कि एक कांस्टेंट करंट होता है जिसकी वैल्यू टाइम के साथ चेंज नहीं होती है। फिर अगला टाइप ऑफ करंट हमारे पास है एसी करंट। एसी को बोलते हैं या इनडायरेक्ट करंट या ऑल्टरनेटिंग करंट, जो कि टाइम के साथ चेंज हो और बाई डायरेक्शनल हो। डीसी करंट केवल एक डायरेक्शन में फ्लो करता है और उसकी वैल्यू भी फिक्स होती है, कांस्टेंट होती है। लेकिन ऑल्टरनेटिंग करंट जो होता है वो दो डायरेक्शंस में फ्लो कर सकता है, आगे भी और पीछे भी, और साथ ही साथ फ्लक्चुएटिंग करंट होता है, इसकी वैल्यू जो है वो चेंज होती रहती है। बात समझ में आई? ठीक।